झारखंड की परंपराओं और संस्कृति के त्योहार जितिया के मौके पर राज्य की महिला एवं बाल विकास मंत्री बेबी देवी, मंत्री दीपिका पांडे सिंह और जेएमएम विधायक कल्पना सोरेन बुधवार को पलामू के मेदिनीनगर पहुँची। मंईयां सम्मान यात्रा के कार्यक्रम में बड़ी संख्या में जुटी महिलाओं को संबोधित करते हुए जेएमएम विधायक कल्पना सोरेन के उपवास के बावजूद कार्यक्रम में आने के लिए महिलाओं को धन्यवाद दिया।
अपने शरीर में आज अपने कंठ में पानी का एक बूंद नहीं ले रहे हैं, उसके बावजूद आज आप यहाँ आई हैं। मैं नतमस्तक हूँ सब हमारी जीतिया करने वाली माताओं बहनों का। आपका यहाँ आना, आपका हमको भरपूर मात्रा में आशीर्वाद देना इस बात का प्रमाण करता है कि आप हम लोग के साथ हैं, हमारे Hemant Soren जी के साथ हैं, हमारी गठबंधन सरकार के साथ है।
झारखंड सरकार की सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के बारे में बताते हुए कल्पना सोरेन ने कहा कि हेमंत सरकार राज्य की महिलाओं के विकास के लिए काम कर रही है। योजना के तहत राज्य सरकार पाँच किश्तों में चालीस हजार रुपए तक की मदद दे रही है।
नौ और दस में पढ़ने वाली बच्चियाँ हैं, उनके लिए इंग्लिश स्पोकन कोर्सेज भी लाई गई हैं ताकि हिंदी मीडियम में पढ़ने वाली बच्ची भी फर्राटेदार अंग्रेजी बोल पाए और उनके जो सपने हैं उनके सपनों में पंख जुड़ता जाए, जुड़ता जाए, जुड़ता जाए। और मेरा ये वादा है, आपके हेमंत दादा, हेमंत अंकल का वादा है कि सपने देखना आपका काम है, लेकिन उनके पूरा करने की सारी जिम्मेदारी आपकी हेमंत अंकल की है, आपके हेमंत दादा की है, हमारी झारखंड सरकार की है, हमारी गठबंधन सरकार की है। इसलिए अब झारखंड में अगर बिटिया जन्म लेगी तो वो लक्ष्मी का स्वरूप होगी। किस लिए? क्योंकि बिटिया के जन्म से लेकर के वो जिस भी आयु तक रहेगी और जब तक रहेगी वो किसी न किसी योजना के साथ जुड़ी हुई रहेगी।
ये कार्यक्रम झारखंड सरकार की मंईयां सम्मान यात्रा का हिस्सा था। मंईयां सम्मान योजना के तहत 18 से 50 साल तक की महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपए की मदद दी जाती है। ये योजना इसी साल 3 अगस्त को शुरू की गई है।
महिला के द्वारा पूरे झारखंड की महिलाओं को सम्मान देने का काम कर रहे हैं। और ये सिर्फ हजार रुपए नहीं है, ये हमारी महिलाओं के लिए आत्मसम्मान की बात है। आत्मसम्मान इसलिए क्योंकि घर की महिलाएं अपने परिवार को पूरा देख के समेट के चलती हैं, उसके बावजूद उसकी तनख्वाह या सैलरी नहीं होती है। और इसको कहीं ना कहीं हमारे संवेदनशील मुख्यमंत्री जी ने भापा और उन्होंने हजार रुपया लाया।
बुधवार को यात्रा के तहत दो कार्यक्रम आयोजित किए गए। एक कार्यक्रम पलामू जिले के एक कार्यक्रम पलामू जिले के मेदिनी नगर में और दूसरा लातेहार जिले में किया गया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।